Daily current affairs series में आपका स्वागत है। आज है 28 November, तो चलिए देखते हैं अभी तक के मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs. सबसे पहले हेडलाइन, एक नई बुक लॉन्च हुई है, India China and the boundary dispute. साथ में जानेंगे कि ओम ओमिक्रोन जो कि न्यू वेरिएंट है कोविड नाइन्टीन का, कैसे मचाया दुनिया में तूफान। साथ में ये भी जानेंगे कि न्यू फाइबर इंट्रोड्यूस किया गया है जो कि बनाया गया है काउ डंग से। तो चलिए वीडियो को पूरा देखते हैं। Question of the day, who won the ATP finals? ATP finals won by Alexander Zverev. Alexander Zverev जो है वो जर्मन प्लेयर हैं और वो जीते हैं 2021 का एटीपी फाइनल। बहुत ही important news. What is the ratio of women over men in fifth national health family survey? तो वीमेन की रेशियो है वन हंड्रेड वन थाउजेंड ट्वेंटी और ये पहली बार है कि वीमेन की रेशियो ज़्यादा है मेन से। चलिए आगे बढ़ते हैं। Current affairs सीरीज में आपका स्वागत है। क्वेश्चन नंबर वन देखते हैं। Who is appointed as director of NITI Aayog? NITI Aayog के डायरेक्टर कौन अपॉइंट हुए हैं? तो वो हुए हैं जागृति सिंगला। जागृति सिंगला जो है वो Bihar से हैं और ये इंडियन रेलवे सर्विस में इन्होंने काफ़ी साल काम किया है और अब अपॉइंट हुई हैं नीति आयोग की नई director. Question number two, who is the author of contested land India China and boundary dispute book, जो कि अभी हाल में लॉन्च किया गया है। India China and boundary dispute book launch किया गया है मारूफ राजा के द्वारा। बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक। मारूफ राजा जो हैं वो इंडियन आर्मी से हैं और उन्होंने ये बुक लॉन्च की है India China and the boundary dispute. इनकी एक और भी बुक है जो काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में थी, वो कश्मीर बेस्ड बुक थी। ठीक है, अभी कुछ इंपॉर्टेंट बुक देख लेते हैं 2021 का। संविधान संस्कृति एंड राष्ट्र, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक है। इसे लिखा गया था कलराज मिश्र के द्वारा जो कि गवर्नर है राजस्थान के। साथ में चेतन भगत की बुक 400 डेज, जो कि एक लड़की पे बेस्ड है जो 400 दिन तक खोई थी कोविड नाइन्टीन में, ये मिसिंग थी, उस पर एक बुक रिलीज़ किया गया था चेतन भगत का, तो ये बुक से क्वेश्चन आने की संभावना अधिक है। साथ में the fractured Himalaya, ये भी इंडिया चाइना तिब्बत पे बेस्ट बुक है और इस बुक में वॉर के बारे में बताया गया है। 1962 का जो वॉर था उससे पहले क्या पॉलिटी पॉलिटी थी वर्ल्ड की, ये लिखा गया है निरुपमा रॉय के द्वारा जो कि फॉर्मर सेक्रेटरी थी इंडिया की। Question number three, Centre DBT National Brain Research Centre has developed a unique brain initiative named it. Centre DBT ने नेशनल ब्रेन रिसर्च सेंटर के द्वारा डेवलप किया गया है एक यूनिक ब्रेन इनिशिएटिव, उसका क्या नाम दिया गया है? तो उसका नाम है स्वदेश। काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है। देखिए, इससे रिलेटेड मैंने न्यूज़ पहले कवर किया था जिसमें मैंने बताया था कि गुड़गांव में एक इंस्टीट्यूट खुला है नेशनल ब्रेन रिसर्च सेंटर में, एक एमआरआई फैसिलिटी दी जा रही है जो कि पहली बार भारत में इंट्रोड्यूस किया गया है। इसी फैसिलिटी के अंतर्गत डेटा को सेव किया जाएगा, डेटा एनालाइज किया जाएगा ब्रेन रिसर्च पे, और इस पूरे प्रोग्राम का जो नाम है वो है स्वदेश, ध्यान रखें। और ये भी क्वेश्चन आएगा कि ये प्रोग्राम किस पे फोकस है, तो ये न्यूरोकेमिकल न्यूरोसाइकोलॉजिकल डेटा एनालिटिक्स पे फोकस है ये प्रोग्राम, यानी एक कंप्लीट बिग डेटा तैयार किया जाएगा ब्रेन पे। इसे इनोग्रेट किसने किया है, तो वो किया गया है मिनिस्टर जितेंद्र सिंह के द्वारा, जो कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी मिनिस्टर हैं। Question number four, relativity theory of physics manuscript is auction in dollar thirteen million has written by. एक किताब, एक मैनुस्क्रिप्ट जो रिलेटिविटी थ्योरी ऑफ फिजिक्स है, जिसको अभी हाल में ऑक्शन किया गया और थर्टीन मिलियन का ऑक्शन हुआ इस पूरे मैनुस्क्रिप्ट का, वो किसके द्वारा लिखा गया था? तो ये लिखा गया था, जी हाँ, एल्बर्ट आइंस्टाइन के द्वारा लिखा गया था। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरी है रिलेटिविटी थ्योरी, जो कि ये बताता है कि कैसे ग्रेविटी इम्पैक्ट करता है स्पेस टाइम को, इसलिए ये थ्योरी बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखें। How gravity affects the space time, जो कि आइंस्टाइन की थ्योरी है। क्वेश्चन एग्जाम्स में रिलेटेड भी आ जाते हैं, इसलिए रिलेटेड इन्फॉर्मेशन देना ज़रूरी होता है। क्वेश्चन नंबर फाइव पे आते हैं, और वीडियो अभी तक आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि वीडियो आपको डेली मिलता रहे, नोटिफिकेशन आता रहे। क्वेश्चन नंबर फाइव पे आते हैं। Antibacterial fibre has launched by, antibacterial fibre launch किया गया है जित श्री नारायण राणे के द्वारा लॉन्च किया गया है। श्री नारायण राणे ये कौन है? ये मिनिस्टर हैं एमएसएमई के, यानी माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइज के। फैब्रिक ये एक ऐसा फैब्रिक है जिसमें बैक्टीरिया नहीं लग सकता है और ये बनाया गया है काउ डंग से। जी हाँ, काउ से ये बनाया गया है। Question number six, twenty fourth CISO deep dive training programme has launch to strengthen. Twenty fourth deep dive training programme launch किया गया है साइबर सिक्योरिटी को स्ट्रेंथन करने के लिए। अभी ये प्रोग्राम काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है, तो याद रखें twenty fourth CISO deep dive training programme, ताकि साइबर सिक्योरिटी को मजबूत किया जा सके। क्वेश्चन नंबर सेवन पे आते हैं। Nitin Gadkari has propose twenty five national highway in, कौन से राज्य या यूटी को मिल रहा है नितिन गडकरी के द्वारा ट्वेंटी फाइव नेशनल हाईवे? तो देखिए ट्वेंटी फाइव नेशनल हाईवे बनाया जा रहा है, ये प्रपोज्ड है जम्मू एंड कश्मीर में, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जम्मू एंड कश्मीर को मिल रहा है twenty five national highway. Question number eight, new variant of COVID nineteen firstly seen in South Africa. देखिए न्यू वेरिएंट आ गया है कोविड नाइन्टीन का और ये साउथ अफ्रीका में सबसे पहले देखा गया है। क्या नाम है इसका? तो yes, this virus, this COVID nineteen variant is Omicron. ध्यान रखिए ओमिक्रॉन नाम है इस वेरिएंट का। ये काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है और दुनिया में काफ़ी ज़्यादा तबाही मचा रहा है। ये इतना डेंजरस क्यों है और क्यों दुनिया इससे डरी है? क्योंकि ये कोविड नाइन्टीन वायरस जो है वो मुटेट हो गया है फिफ्टी परसेंट, यानी कि ये जो नया कोविड नाइन्टीन वेरिएंट है ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग है पुराने कोविड नाइन्टीन से। और अभी हाल में दो तीन केसेस भी देखे गए हैं जहाँ पे फुली वैक्सीनेटेड लोगों की भी मृत्यु हो चुकी है। ठीक है, तो ये वेरिएंट काफ़ी you know dangerous हो चुका है और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने फिर से नॉर्म्स निकाला है कि लोग मास्क पहने, सैनिटाइज रहें। Question number nine, I N S Vela fourth Scorpene submarine has handed to Indian Navy. What is the meaning of Vela? I N S Vela Indian Navy को मिल गया है। ये फोर्थ स्कॉर्पियन सबमरीन है। स्कॉर्पियन सबमरीन का मतलब होता है वो सबमरीन जो डीजल अटैक बेस्ड बनते हैं। ये हमें कौन दिया है? तो ये हमें फ्रांस से मिला है और फ्रांस और इंडिया की गोवा की कंपनी है, दोनों मिलकर बना रही है। अभी हाल में I N S वेना वेला मिला है इंडिया को। आपको बताना है वेला का मतलब क्या है। इसका मतलब है फिश। जी हाँ, वेला एक फ़िश का नाम है, इंडियन फ़िश, जो कि काफ़ी एग्रेसिव होती है। तो Vela is the name of Indian fish known for offensive power. I N S Vela जो है वो कमीशन किया गया था ट्वेंटी फिफ्थ November को और अभी तक भारत को सिक्स स्कॉर्पियन सबमरीन मिलने वाला है, जिसमें से चार मिल चुका है। I N S Kalvari, I N S Khanderi, I N S Karanj और I N S वेला। ध्यान रखिए चार मिल गया है, छः मिलने वाला है। Question number ten, most important question, Ram Path Yatra train has inaugurated in. Ram Path Yatra train कहाँ इनोग्रेट किया गया है? क्योंकि हम सभी जानते हैं कि रिलीजियस सर्किट के अनुसार, टूरिस्ट सर्किट के अनुसार थीम बेस्ड ट्रेन स्टार्ट किया जा रहा है। तो रामपथ यात्रा ट्रेन स्टार्ट किया गया है महाराष्ट्र में। ध्यान रखें, महाराष्ट्र के पुणे में स्टार्ट किया गया है रामपथ यात्रा ट्रेन और ये ट्रेन राम बेस्ड है, यानी रामायण बेस्ड ट्रेन है, जहाँ पे राम जी के इम्पॉर्टेंट प्लेसेस को हाईलाइट किया जाएगा। क्वेश्चन ऑफ द डे यानी आज का सवाल, centre has extended PM Garib Kalyan Anna Yojana by, centre ने एक्सटेंड कर दिया है पीएम गरीब कल्याण योजना कब तक? और डांग डिस्ट्रिक्ट जहाँ पे 100% ऑर्गेनिक डिस्ट्रिक्ट का से सर्टिफिकेट मिला है वो किस राज्य में है? दोनों का आंसर कमेंट बॉक्स में दे और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर दे, शेयर कर दे और चैनल को सब्सक्राइब कर ले। Thank you to watch the video.